And welcome to LETSCRACKIT. मेरा नाम है abhishek. हम uttarakhand में जो national parks है उसकी सीरीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी तक हम Jim Corbett national park cover कर चुके हैं और आज हम rajaji national park पढ़ने जा रहे हैं। इसको स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा telegram channel है LETSCRACKIT के नाम से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और उसको ज्वाइन करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे और आपका कोई भी अपडेट जो है या कोई भी वीडियो का लिंक या कुछ भी जो और फर्दर इन्फॉर्मेशन है कोई भी मिस नहीं होगी। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले rajaji national park की पार्क की हिस्ट्री देख लेते हैं। तो rajaji national park जो है ये uttarakhand स्टेट के अंदर सिचुएटेड है। एक बहुत ही सुंदर ब्यूटी है यहाँ पे, पिक्चर्स की ब्यूटी है, रिच बायोडाइवर्सिटी है इस पार्क की, जो सर्व करता है एक मेजर अट्रैक्शन नेचर लवर्स के लिए भी as well as wild life enthusiast के लिए भी। 1983 में अगर देखें तो 1983 में rajaji वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो यूपी के अंदर थी उसको मर्ज कर दिया गया था मोतीचूर और चिल्ला वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के साथ, और इन तीनों वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को मिलाकर एक rajaji national park का उसको दर्जा दे दिया गया, यानी कि national park घोषित कर दिया गया। पार्क का जो नाम दिया गया है वो लेट श्री सी राजागोपालाचारी के नाम पे दिया गया है, जिनको rajaji भी कहा जाता था। ये एक फेमस फ्रीडम फाइटर थे और फर्स्ट इंडियन गवर्नर जनरल थे, या आप कह सकते हो last governor general, uh, governor general थे इंडिया के, and one of the first recipients of the India's highest civilian award Bharat Ratna. तो भारत रत्न जब शुरू में तीन पर्सन्स को दिया गया था 1954 में, तो जो, अ, सी राजागोपालाचारी थे उनमें से वो फर्स्ट थे, या फर्स्ट अमंग में उन तीन पर्सन्स में। Rajaji national park जो है इंडिया का वो 820, अ, स्क्वायर किलोमीटर में स्प्रेडिंग है उसकी, and is open to visitors only from mid November to mid June. इसी सीजन में लोग यहाँ पे घूमने आते हैं, क्योंकि मिड जून के, मिड जून तक पहुँचते पहुँचते बहुत गर्मी हो जाती है, तो यहाँ पे घूमना भी बहुत ज़्यादा ऑप्रेसिव हो जाता है नेचर में। लोकेशन देखें तो is situated along the hills and foothills of Shivalik ranges in the Himalayas and represent the Shivalik ecosystem को रिप्रेजेंट करता है rajaji national park. तीन सेंचुरीज को कंबाइन किया गया है इसमें, चिल्ला, मोतीचूर और rajaji को। Rajaji national park spread over the Pauri Garhwal district, Dehradun and haridwar districts of uttarakhand, और थोड़ा सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट ऑफ यूपी भी लगता है। तो अभी जो असिस्टेंट प्राइवेट सेक्रेटरी का एग्जाम हुआ है मेंस, ukpsc ने लिया था इसको, तो उसमें ये क्वेश्चन पूछ लिया गया था कि पौड़ी गढ़वाल, देहरादून और haridwar डिस्ट्रिक्ट में कौन सा national park फैला हुआ है, तो यहाँ से आपको मिल जाएगा उसका आंसर। तो मोतीचूर एंड rajaji सेंचुरीज जो हैं ये कॉन्टिग्यूअस हैं, यानी कि लगातार हैं, और बीच में एक चिल्ला सेंचुरी पड़ती है, सेपरेटेड है, यानी कि चिल्ला सेंचुरी सेपरेट है इससे to the south east by the Ganges river and the Chilla river. तो ये दोनों मोतीचूर और rajaji तो कॉन्टिग्यूअस हैं, लगातार सेंचुरीज हैं, और जो चिल्ला सेंचुरी है वो थोड़ा सा अलग है। इन दोनों सेंचुरीज और चिल्ला सेंचुरी के बीच में एक रिवर बहती है, गंगा रिवर बहती है और चिल्ला रिवर बहती है। Motichoor and rajaji wild life sanctuaries ये नॉर्थ में है और नॉर्थ एंड साउथ में है शिवालिक रिज के, यानी कि मोतीचूर नॉर्थ में है, rajaji साउथ में है, and are dissected by many rivers, कई सारी रिवर्स से डिसेक्टेड है, यानी कई सारी रिवर्स वहाँ से पास होती है, छोटी छोटी rivers carrying water which descend from the main ridge, जो मेन रिज से निकलकर, and becoming broad pebble boulder filled streams in the plains. तो ये भाबर रीजन आ जाता है जहाँ पे ये, अ, ब्रॉड पेबल या बोल्डर आपको देखने को मिलते हैं। These streams remain dry for most of the year, ज़्यादातर साल ये सूखी रहती हैं, but became raging torrents during the monsoon. तो ये बरसाती नदियाँ कहते हैं हिंदी में इनको, कि जब बरसात होती है यानी कि वर्षा या पा-, बारिश होती है मानसून के सीज़न पे, तभी पानी आता है उनमें, बाकी टाइम पे वो सूखी रहती हैं। The area is covered with diverse forest types ranging from semi-evergreen to deciduous and from mixed broad-leaved to Tarai grasslands and has been classified as Indus Ganges monsoon forest type. तो यहाँ पे आपको सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, डेसीडियस फॉरेस्ट, कुछ ब्रॉड लीव्ड और तराई ग्रासलैंड्स भी यहाँ पे हैं, और यहाँ पे इनको हम इंडस गैंजेस मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं rajaji national park को। Lofty stands of sal dominate in many parts, यानी कि साल ट्रीज जो हैं यहाँ पे आपको भरपूर मात्रा में देखने के लिए मिल जाएंगे। Rajaji is home to avian species, यानी कि जो पक्षी होते हैं उनकी कई सारी प्रजातियाँ यहाँ पे आती हैं, which are found in forested foothills and in open grasslands. It's located in a transition zone between temperate western Himalaya and central Himalaya, enhances the species diversity and consequently the viewing prospects. तो जो rajaji national park है ये ऑन the junction है between the two different habitats, तो इसके वजह से यहाँ पे जो, अ, डाइवर्सिटी है, स्पीशीज़ डाइवर्सिटी है, वो कहीं हद तक बढ़ जाती है। Rajaji checklist has about 400 bird species, 400 से ज़्यादा बर्ड्स स्पीशीज़ है यहाँ पे। Includes good birds like greater scaup, white naped woodpecker, great hornbill, black belly tern, Pallas's fish eagle, northern goshawk, black necked stork, yellow billed blue magpie, scaly thrush, snowy brown flycatcher, rusty flanked tree keeper and pale footed bush warbler, Tytler's leaf warbler, green adivart and the reed bunting. यानी कई सारी बहुत ही अलग-अलग इस पे, अ, बर्ड्स हैं। इनके कुछ के नाम आप याद रख सकते हैं, ध्यान रख सकते हैं। अगर आप, अ, uttarakhand पीसीएस का मेंस अगर लिख रहे हैं और rajaji national park के ऊपर या कभी कोई क्वेश्चन आता है वाइल्ड लाइफ के ऊपर uttarakhand के, तो उसमें आप ये सब चीज़ों को मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको डेटा, अ, फॉर the prelims के लिए भी मिलता है और मेंस के लिए भी मिलता है, तो दोनों के लिए बेनिफिशियल है ये। rajaji की अगर हम बर्डिंग देखें तो ये आप यहाँ पे around the various forest rest houses के अलोंग देख सकते हैं। 26 किलोमीटर का फॉरेस्ट ड्राइव भी है चिल्ला में, across grasslands and mixed forests. Along the Panduwala Kansrao Motichur trail, एक, अ, अंदर rajaji के अंदर ट्रेल्स बनी हुई है जहाँ पे आप जंगल सफारी वगैरह कर सकते हैं, जहाँ से आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी। forty metre, uh, 40 kilometre trail goes through the undisturbed stretches of dense forest. Suswa river ये इंपॉर्टेंट है। सो सुसवा रिवर है ये पैरेलल रन करती है to these three connecting forest ranges and marks the northern boundary of the park. तो rajaji की जो नॉर्दर्न बाउंड्री जो बनाती है वो सुसवा रिवर बनाती है। टाइगर रिजर्व का स्टेटस देखते हैं तो यूनियन गवर्नमेंट ने एक नोड को प्रपोजल, मतलब उसको नोट दे दिया प्रपोजल को, to grant the Rajaji National Park in Uttarakhand the status of tiger reserve. तो जो rajaji national park था इसको टाइगर रिजर्व का दर्जा मिल गया। It will be the second tiger reserve in the state. तो ये दूसरा टाइगर रिजर्व था स्टेट में आफ्टर the Jim Corbett, और पूरे भारत में देखा जाए तो फोर्टी एट्थ टाइगर रिजर्व था।
As per directions of the tiger conservative authority, यानी कि जो एन टी सी ए है, national tiger conservation authority of India, जो rajaji national park था वो कोर एरिया था rajaji टाइगर रिजर्व का, तो rajaji national park वो कोर एरिया होगा। While about 300 kilometre square of Shyampur range of haridwar forest division and parts of Kotdwar, Laldhang forest division जो फंक्शन करती थी as a buffer zone and also be included in the tiger project, इनको भी टाइगर प्रोजेक्ट में इंक्लूड कर दिया गया। और टोटल एरिया जो rajaji national park का देखा जाए तो core area, buffer area, transition area सारे को मिला के ये 1150 किलोमीटर स्क्वायर बन जाता है। जो फाइनल अप्रूवल है वाज अकॉर्डेड टू कुद्रेमुख, यानी कर्नाटका को, और जो कर्नाटका में है कुद्रेमुख और जो rajaji uttarakhand में है, दोनों को एक साथ टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया ऑन फिफ्टीन अप्रैल 2015। rajaji जो है दूसरा टाइगर रिजर्व uttarakhand का बन गया। फिर rajaji कुछ टाइम से न्यूज़ में भी रहा है क्योंकि यहाँ पे एक वन गुज्जर जो एक ट्राइब है, या आप कह सकते हैं नोमैडिक ट्राइब है, एक नोमैड्स हैं। नोमैड्स मतलब जो कि, अ, चरवाहे होते हैं या जो चलते रहते हैं, कहीं भी अपना शेल्टर लगा लेते हैं। तो वो यहाँ पे उनका जो uttarakhand के फॉरेस्ट ऑफिशियल्स हैं rajaji national park के, उनके साथ इनका क्लैश हुआ है। तो अगर देखा जाए तो अगर हम देखें तो ये एक नॉर्थ वेस्टर्न लिमिट है। अगर हम rajaji national park के और कुछ फीचर्स की बात करें तो ये एक नॉर्थ वेस्टर्न लिमिट बनाती है of habitat of Asian elephants, यानी कि elephants इससे ऊपर आपको नहीं मिलेंगे, rajaji national park तक ही आपको elephants देखने के लिए मिलते हैं। फॉरेस्ट टाइप इंक्लूड, जैसे कि यहाँ पे सॉल फॉरेस्ट्स हैं, रिवरीन फॉरेस्ट हैं, ब्रॉड लीव्ड मिक्स्ड फॉरेस्ट्स हैं, स्क्रब लैंड्स हैं, ग्रासी लैंड्स हैं, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे मिलेंगी आपको। 23 स्पीशीज़ ऑफ मैमल्स, 315 बर्ड स्पीशीज़, जैसे कि एलिफेंट, टाइगर, लेपर्ड्स, डियर्स, घोराल, ये सब देखने को यहाँ मिलेंगे। टाइगर रिजर्व का दर्जा जो rajaji को मिला वो 2015 में मिला, कुद्रेमुख कर्नाटका के साथ, ये भी हमने देखा है। और ये वन गुज्जर्स का शर-, सर्दियों में यहाँ पे घर है। तो वन गुज्जर्स क्या है उनके बारे में देख लेते हैं। ये जो कुछ फॉरेस्ट ड्वेलिंग नोमैडिक कम्युनिटीज़ हैं देश के अंदर, उनमें से एक है one Gujjar. Usually they migrate to the bugyals, जो कि बुग्याल्स जो है वो एक टर्म है, ग्रासलैंड्स को कहा जाता है बुग्याल्स uttarakhand के अंदर। तो जो कि लोकेटेड है अपर हिमालयाज़ में, ये अपर हिमालयाज़ में चले जाते हैं समर्स में, और लोअर हिमालयाज़ या शिवालिक रेंजेस पे पहुंच जाते हैं या rajaji national park में आ जाते हैं in the winters with the buffaloes and return only at the end of monsoons to their makeshift huts, deras in the foothills. They inhabit the foothills of Himalayan state, जैसे कि हिमाचल में, uttarakhand में यहाँ पे रुक जाते हैं, और ये बफेलो हस्बेंड्री बेसिकली करते हैं। They traditionally practice buffalo husbandry, जो कि एक फैमिली अगर देखा जाए तो एक फैमिली में 25 से ज़्यादा बफेलो रख सकते हैं वे। They rely on buffaloes for milk which gets them a good price in uttarakhand and UP markets. तो उनको फिर दूध को वो बेच भी देते हैं। कुछ और फीचर्स देखते हैं तो गंगा एंड सोंग रिवर्स ये फ्लो करती हैं पार्क से। It is at the north western limit of distribution for both elephants and tigers in India and has the largest population of elephants in uttarakhand.
पार्क जो है वो घर, घर है किसका? ग्रेट पाइड हॉर्नबिल का, Himalayan pied kingfisher and the fire tailed sunbird. This area is the first staging ground after the migratory bird cross the Himalayas into the Indian subcontinent. यानी कि जब बर्ड्स यूरेशिया से या ऊपर मंगोलिया, चाइना या फिर रशिया के साइबेरिया रीजन से हिमालयाज को क्रॉस करते हुए इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एंटर करती है, तो uttarakhand का जो rajaji national park है ये सबसे पहला उनके लिए प्लेस बनता है जहाँ पे वो रेस्ट करती हैं या विंटरिंग ग्राउंड उनका बनता है यहाँ पे। ये 2015 में rajaji national park को नोटिफाई किया गया टाइगर रिजर्व, ये हम पहले भी देख चुके हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। जो बेनिफिट्स हैं टाइगर रिजर्व के वो है कि प्रोटेक्टेड एरिया हो जाएगा टाइगर्स के लिए, टूरिस्ट अट्रैक्शन हो जाएगा, ह्यूज डेवलपमेंट फंड आएगा पार्क के लिए और इको टूरिज्म डेवलपमेंट होगा। जो फ्लोरा है rajaji national park का वो रेंज करता है ब्रॉड लीव्ड, यानी फ्लोरा यानी कि जो, अ, वेजिटेशन है अगर हम उसकी बात करें तो ब्रॉड लीव्ड डेसिडियस फॉरेस्ट मिलते हैं, riverine vegetation, grasslands, pine forest. जो डेंस जंगल्स हैं here are home to vivacious wild life here. Very topography जो है national park की is also responsible for vivid animal life, यानी कई सारी, अ, विविध प्रकार की प्रजातियाँ एनिमल्स की आपको यहाँ देखने के लिए मिलेंगी। अंडरवुड is light, जो लकड़ियाँ हैं या जो अंडरवुड है यानी कि श्रब्स वगैरह वो कम देखने को मिलती हैं and often absent. Consisting of Rohini, ये कुछ और अलग-अलग चीज़ें बता रखी हैं जो यहाँ पे मिलती हैं, जैसे कि अमल्टा, संडन, पीपल, महल, चमरोर, अ, अउनिया, कचनार, बेर, चीला, बेल, ये सब चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। फौना अगर देखें यानी कि एनिमल लाइफ देखें तो यहाँ पे rajaji national park में तो Rajaji National Park has a lot to offer to wildlife and eccentrics with pristine scenic beauty and the rich biodiversity. Rajaji is a much reckoned park of India. 23 species से भी ज़्यादा मिलती है मैमल्स की that inhabits this park. Indian elephant basic यहाँ पे फेमस है, अ, rajaji national park elephants के लिए। Spotted deer, sambar deer, barking deer, blue bull जैसे कि नील गाय जिसको कहते हैं हिंदी में, hog deer, wild boar, jungle cat, rhesus macaque यानी मंकी एंड लेपिडोप्टेरा, ये कई सारे मैमल्स हैं जो यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। Next will consider the avifauna. तो ये rajaji national park में कई सारी बर्ड स्पीशीज़ देखने को मिलेंगी, मोर देन 315। इंडिया का जो नेशनल बर्ड है यानी कि पीकॉक भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अबंडेंस में मिलता है। Innumerable variety of butterflies, small birds add to the beauty of this place. Rusty cheeked scimitar, babbler, golden speckled warbler, chestnut tailed starling, यानी कई सारी, अ, बटरफ्लाइज हैं जो यहाँ पे आपको देखने के मिल जाएंगी और बर्ड्स भी। Then the rides in the Rajaji National Park is important to take permission from the forest department. अगर rajaji national park के अंदर आपको राइड्स करनी है, जैसे कि एलिफेंट सफारी होती है यहाँ पे, जंगल सफारी बाय, अ, कार भी होती है यहाँ पे, तो उन सब के लिए आपको पहले परमिशन लेनी पड़ेगी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से। पार्क से पहले ही जो होता है बाहर उनका ऑफिस होता है, पहले आप परमिशन लेंगे उसके बाद आप अंदर जा पाएंगे। The park can be best viewed on an elephant safari. Alternatively one can also take jeep safari to see the park.
So this is all about the Rajaji National Park. तो एक ही वीडियो में ये पूरा कवर हो गया है और आई विल आई होप कि आप uh, को इससे जितनी भी इन्फॉर्मेशन लेनी थी सब मिल जाएगी, इससे कुछ बचा नहीं होगा। इन केस कुछ बचता है तो मैं उसको फर्दर uh, किसी वीडियो में कवर कर दूंगा। एंड आई थिंक इससे आपके सारे questions whether it comes in prelims और द मेंस ऑफ ukpsc, आप सब कवर कर लेंगे। So keep making notes out of it और आप इन सब का बेनिफिट ले सकते हैं। Do if you like the video, if you तो आप इसको लाइक कर दीजिएगा एंड डू शेयर इट, और telegram channel ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, उसको मत भूलिए ज्वाइन करना। So thank you and bye bye.